udhamsinghnagar में एक बीमा कंपनी की लापरवाही का मामला सामने आया है, जहां एक पीड़ित परिवार अपनी खुशियों के लिए बीमा कंपनी से बीमा करवाया था, लेकिन उस पीड़ित को बीमा का लाभ मिला ही नहीं। मामला काशीपुर कोतवाली के गांव रामजीवनपुर का है, जहां के निवासी गंगा देवी ने साल 2008 में अपना जीवन बीमा रामनगर शाखा में कराया था। गंगा देवी ने अपनी पॉलिसी में अपने पुत्र शंभू को वारिस बनाया, लेकिन वर्ष 2017 में गंगा देवी की अचानक मृत्यु हो गई और दुर्भाग्यवश उनके वारिस शंभू की भी मौत हो गई। और जब पीड़िता की पत्नी ने बीमा के बारे में पता किया तो चौंका देने वाला खुलासा सामने आया। अधिकारियों ने पीड़िता को बताया कि बीमा के पैसे पहले ही कोई निकाल चुका है।
का नाम गंगा देवी है। उन्होंने एक पॉलिसी करा था। उसमें नॉमिनी मेरे घर वाला का नाम डाली थी। अब धोखेधड़ी से वो पैसा मिली भगत एल I C वाले मिली भगत होंगे, पैसे निकाल लिए और मेरा और मेरे बच्चों को मृत साबित कर दिए। अब कैसे कर दिए, कैसे निकाले, हमें नहीं पता। उनका नाम शंभू है और पचास पचास हज़ार की एल I C थी। अब कब निकाले हमें नहीं पता, कब निकाल लिए, लेकिन एल I C तो मतलब काफ़ी दिन पहले हुई थी।
आप।
जब वो घर आके मार पिटाई हमारी करने लगा, हमसे लड़ाई झगड़ा करने लगा, तो उसने बोला कि हम तुझे एक रुपये नहीं देंगे। तब हमने इसका छानबीन की तो उस तब हमें पता चला कि पैसे निकल गया है। कोई सुनवाई नहीं हुई हमारी।
वहीं अधिकारियों ने मामले में जांच का आश्वासन दिया और जल्द ही मामले का खुलासा करने का दावा कर रही है।
फूलमती द्वारा दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि उनके जो हस्बैंड थे उनका एलआईसी का क्लेम किसी और सुनील नाम के व्यक्ति द्वारा ले लिया गया है। तो इन संबंध में उन्होंने एक प्रार्थना पत्र दिया है कि क्या ये फर्जीवाड़ा है या क्या है, इस मुझे मिलना चाहिए था क्लेम। तो इस संबंध में प्रार्थना पत्र प्राप्त हुआ है, इसमें जांच करी जा रही है, अग्रिम कार्रवाई करी जाएगी।
फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है, लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या किसी भी व्यक्ति के पैसे को कोई भी बीमा कंपनी से निकाल सकता है? कहीं न कहीं इस पूरे मामले में अधिकारियों की लापरवाही सामने आती दिख रही है। अब देखना होगा आरोपी अधिकारियों पर क्या कार्रवाई की जाती है। पंजाब केसरी टीवी के udhamsingh nagar से यामिन मलिक की रिपोर्ट।